GST PLATFORM के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, थंबनेल आप लोगों ने बिल्कुल सही अभी तो पढ़ लिया है कि आप अगर पांच लाख का कोई सामान बेचते हैं, सप्लाई करते हैं, सेल करते हैं पांच लाख रुपए का, लेकिन आपको जीएसटी जो भरना है वो कितने पे भरना है? पांच लाख रुपए पे नहीं भरना है। आपको जीएसटी भरना है लेट सपोज एक लाख रुपए पे सिर्फ और सिर्फ। सर ऐसा तो कभी हमने करा ही नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि जितने में हमने सामान बेचा है, जितने में हमने गुड्स की वैल्यू लगाई है, जितने में हमारा प्रोडक्ट बिक रहा है, जीएसटी तो उसी पे भरा जाता है। आज तक तो हम लोग यही करते आए, आप भी बिल्कुल सही करते आए हैं और ये प्रोविजन भी आपके पास अवेलेबल है अगर आप वैल्यूएशन के स्पेशल रूल्स को देखेंगे। क्या है सर ये स्पेशल रूल? वैल्यूएशन के अंदर रूल थर्टी टू है जिसका सब रूल फाइव आपको ये काम करने के लिए अलाउ करता है। ये क्या है एक बार इस चीज को समझिएगा। ये बात करता है ऐसे पर्सन्स की जो पुराना सामान खरीदते हैं और उस पुराने सामान को बेच देते हैं। जैसे मान लीजिए आपका बिजनेस है, किस चीज का बिजनेस है? आपका बिजनेस है टीवी, लैपटॉप, इन चीजों को खरीद करके बेचने का, खरीद करके बेचने का बिजनेस है। मान लीजिए एक पर्सन है मिस्टर ए, जिसने पुराना टेलीविजन, पुराना टेलीविजन जो है वो खरीदा है, या टेलीविजन के साथ साथ आप इसका एग्जांपल रख लीजिए कार वगैरह का। मान लीजिए कि आपने कार परचेज करी है, ये है बिजनेसमैन जो पुराने सामान खरीदता है और उसे बेचता है, ओल्ड गुड्स परचेज करता है और ओल्ड गुड्स सेल करता है। मान लीजिए mister A old goods purchase कर रहा है, वो टीवी हो, कार हो, कोई भी चीज हो सकती है। उसने परचेज करी है लेट सपोज चार लाख रुपए में, उसकी परचेज प्राइस निकल के आई चार लाख रुपए। अब ये जो चार लाख रुपए की परचेज प्राइस आई है, ये इस प्रोडक्ट को सेल कर रहा है और इस प्रोडक्ट को जब ये सेल कर रहा है, इसमें कोई बहुत मेजर चेंजेस नहीं कर रहा है, मतलब उस प्रोडक्ट का नेचर नहीं बदल रहा जब वो सेल कर रहा है। कार खरीद रहा है और इसी कार को या इसी टीवी को, इसी मोबाइल को, इसी लैपटॉप को, जो भी वैल्यू रख लीजिए आप, वो सेल कर दे रहा है पांच लाख रुपए में।
सेलिंग प्राइस आपकी हो गई पांच लाख रुपए, परचेज प्राइस आपकी हो गई चार लाख रुपए की। नॉर्मल रूल्स ये कहते हैं कि जितने पे आपने सेल किया, यानी कि ये पांच लाख रुपए पे अट्ठारह परसेंट या एप्लीकेबल जीएसटी भरना है। लेकिन रूल थर्टी टू फाइव ये कहता है, रूल थर्टी टू फाइव ये कहता है कि आपको पांच लाख रुपए पे जीएसटी भरने की जरूरत नहीं है। वो इसलिए नहीं है क्योंकि रूल थर्टी फाइव बात करता है आपके सामने मार्जिन स्कीम की। जी हाँ फ्रेंड्स, मार्जिन स्कीम का बेनिफिट आप ले सकते हैं और मार्जिन स्कीम का जो बेनिफिट है वो आपको मिल जाएगा और उसमें यह लिखा जाएगा कि आपको जो जीएसटी की वैल्यू निकालनी है इस बार, वो निकालनी है sale price minus purchase price, यानी कि पांच लाख में से चार लाख रुपए आप कम कर दो और उसके बाद जो एक लाख रुपए की वैल्यू बची, यानी कि जो आपका मार्जिन बचा, इसके ऊपर एप्लीकेबल जीएसटी जो होगा वो लगा दिया जाए। सर ये तो बढ़िया हो गया, ये तो बहुत ही बढ़िया हो गया। हमने चार लाख रुपए का परचेज किया था, इस पे हम लोगों ने आईटीसी भी ले रखा था और उसको हमने जब सेल कर दिया तो मार्जिन स्कीम के अंदर एक लाख रुपए पे आउटपुट बनाया और इस आईटीसी के साथ इसका एडजस्टमेंट भी कर लिया। नहीं भाई, जब आप इस मार्जिन स्कीम में जाएंगे तो आपको जो आईटीसी का बेनिफिट है वो नहीं दिया जाएगा, वो आपसे छीन लिया जाएगा, क्योंकि ये स्पेशल वैल्यूएशन रूल्स। सर ये ऐसे वैल्यूएशन रूल्स को समझेंगे कैसे? वैल्यूएशन के अंदर बहुत सारी चीजें हैं, उसी तरीके से जीएसटी के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट दिलवा सकती हैं। अगर आप इन सारी चीजों को अच्छे से समझना चाहते हैं डिटेल्ड एनालिसिस के साथ, तो आप हमारा जीएसटी का ये फुल कोर्स 2024 का बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। इसके अंदर आपको लाइव क्लासेस के साथ साथ रिकॉर्डिंग्स की फैसिलिटी है। एक सौ अस्सी घंटे से ज्यादा की क्लासेस इसमें होने जा रही हैं, जिसमें हम लोग ऐसे ही स्पेशल पॉइंट्स बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल के साथ साथ सारी चीजें डिस्कस करेंगे। अगर आप इन कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नंबर्स आपको स्क्रीन पे दिए गए हैं, इन नंबर्स पे कॉल करके व्हाट्सएप करके आप हमारा जीएसटी का फुल कोर्स 2024 वाला बैच जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आपको इसमें हंड्रेड परसेंट की बेनिफिट जो है वो गारंटीड है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं आएगी। कुछ ना कुछ नया आपके लिए वैल्यू एडिशन रहने ही वाला है, चाहे वो आप रजिस्ट्रेशन ले लीजिए, चाहे आप अपनी इनवॉइसिंग का टॉपिक उठा लीजिएगा, चाहे आप सप्लाई का टॉपिक उठा लीजिए, चाहे आप रिवर्स चार्ज का टॉपिक उठा लीजिए, चाहे आप time and supply of value of supply, place of supply, ये कोई भी टॉपिक आप ले लीजिए, आपको वैल्यू एडिशन मिलने ही वाला है। असेसमेंट का टॉपिक ले लीजिए, audit, service, notice in GST किस तरीके से होगा, ये सारी चीजें इसमें कवर्ड होंगी। एडवांस रूलिंग के क्या प्रोविजंस हैं, अरेस्टिंग के क्या प्रोविजंस हैं, इंस्पेक्शन, सर्च और सीजर, ये क्या प्रोसेस है, क्या है सेक्शन 67, क्या है सेक्शन 67 1 और 2 में डिफरेंस, ये सारी बातें हम लोग करेंगे। अपील फाइलिंग के अंदर क्या स्पेशल पॉइंट्स है, क्या बातें आपको ध्यान में रखनी है, क्या है प्रोविजंस, ये सारी चीजें होंगी। लाइव रिटर्न फाइलिंग का प्रोसेस क्या होता है, किस तरीके से आपको नोटिस रिप्लाई के अंदर कौन-कौन से प्रोविजंस में बातें ध्यान रखनी है, एक्ट का कौन सा प्रोविजन आपको नोटिस रिप्लाई में मदद कर सकता है, वो सारे पॉइंट्स आपको ड्यूरिंग the course बताए जाते हैं। वैल्यूएशन के रूल्स जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जो मैंने आपको एक ट्रेलर दिखलाया है, वैल्यूएशन का रूल्स, ई वे बिल के जो पॉइंट्स हैं वो आपसे डिस्कस किए जाएंगे। रिफंड का पूरा कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग, रूल 89 हो, रूल 89 4A, rule 89 4B, rule 89 4, 5, inverted tax structure, सारा रिफंड आपको कंप्लीट सेक्शन और रूल्स के साथ बताया जाएगा। इसके अंदर आपको इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का रिफंड किस तरीके से लिया जाएगा, उसके अंदर क्या-क्या बातें लिखी हैं वो सब करेंगे। Input tax credit, reverse charge, discount का क्या ट्रीटमेंट होता है जीएसटी के अंदर, ये बातें इसमें करी जाएंगी। रियल एस्टेट के अंदर जीएसटी का ट्रीटमेंट किस तरीके से होगा, जीएसटी का पेमेंट कैसे करना है, इंटरेस्ट कैसे भरना है, टीडीएस टीसीएस कैसे भरा जाएगा, तो ये सारा कवरेज आपको मिलेगा, कोई भी पॉइंट आपका छूटने नहीं वाला। तो आप इस नंबर पे कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको ये कोर्स जो है वो दिया जाएगा बहुत ही रीजनेबल प्राइस में। इस कोर्स की अगर आप एक्चुअल वैल्यू निकालेंगे तो मोर देन 5 लाख रुपए से ऊपर की वैल्यू आपको इसके अंदर मिलेगी। ये तो मैं कम ही बता रहा हूं, वैल्यू कोई प्राइस उसकी आप लगा ही नहीं पाए। खैर, अब आइए रूल 32 सब रूल 5 के अंदर। जी हां फ्रेंड्स, आईटीसी का बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन आपको जीएसटी मात्र 1 लाख रुपए पे मिलेगा। सर आपने बोल दिया, हम कैसे मान ले? मत मानो, पढ़ लो, खुद पढ़ लो। ये देखो रूल 32 सब रूल 5। सर ये रूल 32 ही है, वो कैसे मान ले? कोई बात नहीं, ये भी देख लो। Rule 32 determination of value in respect of certain supplies. क्या कहता है ये? ये कहता है where a taxable supply is provided by a person dealing in buying and selling second hand goods, dealing in buying and selling second hand goods. आप सेकंड हैंड गुड्स को खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, that is used goods as such और आफ्टर सच माइनर प्रोसेसिंग।
यूज्ड गुड्स यानी कि पुराने प्रोडक्ट्स, यूज किए हुए सामान को आप खरीद रहे हैं और उसको एज इट इज बेच दे रहे हैं या कुछ माइनर प्रोसेसिंग करके बेच रहे हैं जिससे उसका नेचर चेंज नहीं हो रहा, तो आपको इस स्पेशल वैल्यूएशन का बेनिफिट मिलेगा। और दूसरा, आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट उस आइटम के ऊपर जो आपने परचेज किया है उस पे जो आईटीसी लग करके अगर आया है वो आईटीसी नहीं मिलेगा। अगर वो अवेल नहीं किया गया है तब क्या होगा? द वैल्यू ऑफ सप्लाई, तो जब आप उसे 5 लाख रुपए में बेच रहे हैं 4 लाख पे खरीद के, तो value of supply shall be the difference. Value क्या होगी? वो होगी difference between the selling price यानी कि 5 lakh and the purchase price यानी कि 4 lakh, and the where value of such supply is negative it shall be ignored. मान लो आपने परचेज किया था 6 लाख रुपए में और बेच रहे हो 5 लाख में, तो वैल्यू हो गया नेगेटिव, इस पे कोई जीएसटी भरने की आपको रिक्वायरमेंट भी नहीं होगी। तो ऐसी ऐसी स्पेशल बातें वैल्यूएशन के अंदर लिखी गई है जिसका बेनिफिट आपको ना पता होने की वजह से कितने का नुकसान हो रहा होगा वो आप समझ सकते हैं। तो इसी तरीके से आप इस रूल 32(5 को पढ़िए, इसके अंदर जो बातें लिखी हैं उसको समझिए और उसके बाद अपना और अपने क्लाइंटों का फायदा करा सकते हैं। अगर आप ऐसा ही एनालिसिस रेगुलर बेसिस पे विद अपडेट्स चाहते हैं तो आप हमारे चैनल GST PLATFORM को बिल्कुल भी मत भूलिएगा, फॉलो या सब्सक्राइब करना। ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको इसमें रेगुलर बेसिस पे प्रोवाइड की जाती हैं। Thank you and have a nice day.